देश के संसाधनों को बहतर बनाने का इस सिलसिला देश हित में हैं, देश की गरीबी से मुक्ति के अभियान के लिए हैं, देश को ताकतवर बनाने के लिए हैं और ये निरंतर जारी रहेगा जन्यवाद सर, अब मैं माननीए प्रधान मंत्री महोदे से सविनन रोध करना चाहूँगा के वे इस अपसर पर अपना संबोधन दिग्रशन एवं आसिरवचन देने की कृपा करें उत्राखन की गवरनर श्रीमति बेवी रानी मोरियाजी मुक्य मंत्री श्रिमान त्रिवेंदर सी रावजी केंद्रिय मंत्रि मंडल के मेरे सहयोगी गजनदर सी शेखावजी डक्टर रमेश पुखरियाल निशंग जी स्री रतनलाल कटारिया जी अन्य अधिकारी गण और उत्राखन के मेरे भाई और बहनो चार धाम की पवित्रता को अपने में समेटे देव भूमी उत्राखन की धरा को मेरा आदर पुर्वक नमन आज मा गंगा की निर्मलता को सुनिस्षित करने वाले छे बड़े प्रोजेक्स का लोकारपन किया गया है इसमें हरिदवार, रिशिकेश, बदरिनात और मुनी की रेती में सीवे ट्रिट्मेंट प्लांट और मुजियम जैसे प्रोजेक्स भी शामिल है इन तमाम प्रोजेक्स के लिए उत्राखन के सभी साथियों को मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं साथियों अपसे कुछ दूर देर पहले जब जल जीवन मिशन के खुपसुरत लोगों का और मिशन मारदरशिका का भी विमोचन हुआ है जल जीवन मिशन भारत के गावों में हर घर तक सुद्ध जल पाईप से पहुँचाने का यह बहुत बड़ा अभियान है मिशन का लोगों निरनतर इस बात की प्रिरणा देगा कि पानी की एक-एक मुंद को बचाना आवशक है वहीं ये मारदरशिका गावों के लोगों ग्राम पंचायत के लिए भी उतनी ही जरूरी है जितनी सरकारी मशिनरी के लिए आवशक है ये परियोजना की सबलता सुनिश्चित करने का बहुत बड़ा माध्यम है साथियों आज जिस पुस्तक का विमोचन हुआ है उसमें भी विस्तार से ये बताया गया है कि गंगा किस तरह हमारे सांस्कृतिक वैभव, आस्था और विरासत तीनों का ही बहुत बड़ा प्रतीक है उत्राखन में उत्गम से लेकर पंच्चिम बंगाल में गंगा सागर तक गंगा देश की करीब करीब आधी आबादी के जीवन को सम्रद्द करती है और इसलिए गंगा की निर्मलता आवशक है गंगा जी की अविरलता आवशक है बीते दसकों में गंगा जल की स्वच्चता को लेकर बड़े-बड़े अभियान शुरू हुए थे लेकिन उन अभियानों में न तो जन भागीदारी थी और नहीं दूरदर्शी था नतीजा यह हुआ कि गंगा का पानी कभी साफ ही नहीं हो पाया साथ क्यों अगर गंगा जल की स्वच्चता को लेकर वही पुराने तौर तरीके अपनाए जाते तो आज भी हालत उतनी ही बुरी रहती लेकिन हम नई सोच नई अप्रोच के साथ आगे बढ़े हमने नमामी गंगे मिशन को सिरफ गंगा जी की साफ सफाईता की सिमित नहीं रखा बलकि इसे देश का सबसे बढ़ा और विस्तरुत नदी समरक्षण कारकम बनाया सरकार ने चारों दिशाओं में एक साथ काम आगे बढ़ाया पहला गंगा जल में गंदा पानी गिरने से रोकने के लिए सीवेज ट्रिट्मेंट प्लांटों का जाल बिछाना शुरू किया दूसरा सीवेज ट्रिट्मेंट प्लांट ऐसे बनाये जो अगले 10-15 साल की भी जरुरते पूरी कर सके तीसरा गंगा नदी के किनारे बसे सो बड़े शहरों और 5,000 गामों को खुले में सोट से मुक्त करना और चौथा जो गंगा जी की सहायक नदिया हैं उनमें भी प्रदिशन रोकने के लिए पूरी ताकट लगाना साथियों आज इस चवत अरफा काम का परिणाम हम सभी देख रहे हैं आज नमामी गंगे कारकम के तहट 30,000 करोड रुपय से अधिक की परियोजनाओं पर या तो काम चल रहा है या फिर पूरा हो चुका है आज जिन प्रोजेक्स का लोकारपन किया गया है उनके साथ ही उत्राखन में इस अभियान के तहट चल रहे करीब करीब सभी बड़े प्रोजेक्स पूरे हो चुके हैं हजारों करोड के इन प्रोजेक्स से सिर्फ छे सालों में ही उत्राखन में सीवेज ट्रिट्मेंट की शमता करीब करीब चार गुना हो चुकी है साथियों उत्राखन में तो स्थिती ये थी कि गंगोतरी, बद्रिनाप, केदारनाश से हरिद्वार तक 130 से जादा नाले गंगाजी में गिरते थे आज इन नालों में से अधिकतर को रोक दिया गया है इसमें रिशिकेश से सटे मुनी की रेती का चंद्रेश्वर नगर नाला भी शामिल है इसके कारण यहां गंगाजी के दर्शन के लिए आने वाले राफ्टिंग करने वाले सासिक नसाथियों को बहुत परिशानी होती थी आज से यहां देश का पहला चार मंजिला सीवेज ट्रिट्मेंट प्लाम शुरू हो चुका है हरी द्वार में भी ऐसे 20 से जादा नालों को बंद किया जा चुका है साथियों प्रयाग राज कुम्ब में गंगा जी की निर्मलता को दुनिया भर के सरद्धालों नोय अनुभव किया था अब हरी द्वार कुम्ब के दरान भी पूरी दुनिया को निर्मल गंगास्तान का अनुभव होने वाला है और उसके लिए लगातार प्रयास चल रहे हैं। साथियों, नमामी गंगे मिशन के तहत ही गंगा जी पर सेंकडों गाटों का सुंद्री करण ये किया जा रहा है। और गंगा विहार के लिए आधुनिक रिवर फ्रंट के निर्मान का कारिय भी किया जा रहा है। हरिदवार में तो रिवर फ्रंट बनकर तयार है। अब गंगा मुजियम के बनने से यहां का आकरशन और अतिक बढ़ जाएगा। ये मुजियम हरिदवार आने वाले परेटकों के लिए गंगा से जुड़ी विरासत को समझने का एक माध्यम बनने वाला है। साथियों, अब नमामी गंगय अभियान को एक नए स्तरपल ले जाये जा रहा है। गंगा जी की स्वच्चता के अलावा अब गंगा से सटे पूरे शेत्र की अर्थेववस्ता और परियावरण के विकास पर भी फोकस है। सरकार द्वारा उत्राखन सहीत सभी राज्यों के किसानों को जैविक खेती, आयुर्वेदिक पौधों की खेती का लाप दिलाने के लिए व्यापक योजना बनाई गई है। गंगा जी के दोनों और पैड़ पौधे लगाने के साथ ही और्गेनिक फार्मिक से जुड़ा कोरिडोर भी विक्सित किया जा रहा है। गंगा जल को बहतर बनाने के इनकारियों को अम मैदानी इलाकों में मिशन डॉल्फिन से भी मदद मिलने वाली है। इसी पंदरा अगस को मिशन डॉल्फिन का एलान किया गया है। कि मिशन गंगा जी में डॉल्फिन सरमर्दन के काम को और मजबूत करेगा। साथियों आज देश उस दोर से बाहर निकल चुका है। जब पानी की तरह पैसा तो बह जाता था लेकिन नतीजे नहीं मिलते थे। आज पैसा न पानी की तरह बहता है न पानी में बहता है पर पैसा पाई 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 पानी पर लगाया जाता है। हमारी यहां तो हालत यह थी कि पानी जैसा महत्वपुण विशय अनेकों मंत्रालयों और विभागों में बिखरा पड़ा हुआ था, बटा हुआ था। इन मंत्रालयों में विभागों में न कोई तानमेल था और नहीं समान लक्ष के लिए काम करने का कोई स्पष्ट दिशा निरदेश। नतीजा यह हुआ कि देश में सिंचाई हो और फिर पीने के पानी से जूड़ी समस्या। यह निरंतर विक्राली होते गए आप सोचिए आजादी के इतने वर्षों बाद भी पंदरा करोर से जादा घरों में पाइप से पीने का पानी नहीं पहुझता था। यहां उत्राखन में भी हजारों घरों में यही हाल था। गाओं में पहड़ों में जहां आना जाना तब मुश्किल हो वहां पीने के पानी का इंतजाम करने में सबसे ज़्यादा तकलीप हमारी माताओं को बेहनों को बेटियों को उठानी पड़ती थी। पड़ाई चोड़नी पड़ती थी। इन समस्याओं को दूर करने के लिए देश की पानी से जुड़ी सारी चुनोतियों पर एक साथ उर्जा लगाने के लिए ही जल्शक्ती मंत्राले का गठन किया गया। मुझे खुशी है कि बहुती कम समय में जल्शक्ती मंत्राले ने तेजी से काम संभालना शुरू कर दिया। पानी से जुड़ी चुनोतियों के साथ साथ अब ये मंत्राले देश के गाउं में हर घर तक जल पहुचाने के मिशन में जुटा हुआ है। आज जल जीवन मिशन के तहट हर दिन करीब करीब एक लाग परिवारों को शुद्ध पेई जल की सुविधा से जोड़ा जा रहा है। सिरफ एक साल में ही देश के दो करोड से जादा परिवारों तक पीने का पानी पहुचाया जा चुका है। यहां उत्राखन में तो तिवेंद्र जी और उनकी टीम ने एक कदम आगे बढ़ते हुए सिर्फ एक रुपिये में पानी का कनेक्शन देने का बिड़ा उठाया है। मुझे खुशी है कि उत्राखन सरकार ने साल 2022 तक ही राज्य के हर घर तक जल पहुचाने का लक्ष रखा है। कोरोना के इस कालखन में भी उत्राखन में बिते 4-5 महिने में 50,000 से अधिक परिवारों को पानी के कनेक्शन दिये जा चुके हैं। ये उत्राखन सरकार की प्रतिविद्यता को दिखाता है, कमिट्मेंट को दिखाता है। साथियों, जल जीवन मिशन गाउं आउं गरीब के घर तक पानी पहुचाने का तो अभ्यान है ही। ये एक प्रकार से ग्राम स्वराज को गाउं के शसक्तिकर्ण को उसके लिए भी एक नई उर्जा, नई ताकत, नई बुलंदी देने वाला अभ्यान है। सरकार के काम करने में कैसे बहुत बड़ा बडलाव आया है, ये उसका भी उदार है। पहले सरकारी योजना उपर अक्सर दिल्ली में ही बैठ कर फैसला होता था। किस गाउं में कहा सोर स्ट्रेंग बनेगा, कहा से पाइपलाइन बीचेगी, ये सब फैसले ज़्यादातर राजधानियों में ही होते थे। लेकिन जल जीवन मिशन ने अब इस पूरी परिपाटी को ही बदल दिया है। गाउं में पानी से जुड़े कौन से काम हो, कहा काम हो, उसकी क्या तैयारी हो, ये सब कुछ ताय करने का फैसले लेने का अधिकार अब गाउं के लोगों को ही दे दिया गया है। पानी के परजेश की प्लानिंग से लेकर रख रखाओ और संचालन तक पूरी व्यवस्ता ग्राम पंचायत करेगी, पानी समितिया करेगी, पानी समितियों में भी 50 प्रतिशत गाउं की बेहने हो, गाउं की बेटिया हो, ये भी सुनिश्चित किया गया है। साथियों, आज जिस मारदर्शिका का विमोचन किया गया है, वो इनी बेहनों बेटियों, पानी कमिटी के सदस्यों, पंचायत सदस्यों के सबसे ज़्यादा काम आने वाली है। एक प्रकार की बारदर्शिका है, और मेरा पक्का विश्वास है, पानी की कठिलाई क्या होती है, पानी का मुल्डे क्या होता है, पानी की आवश्यक्ता कैसे सुविदाव और संकर दोनों लाती है। इस बात को हमारी माताएं बहने जितना समझती है, शाहिदी कोई समझता है। जल जीवन मिशन ने गाउं के लोगों को एक अवसर दिया है, अवसर अपने गाउं को पानी की समस्याओं से मुक्त करने का, अवसर है अपने गाउं को पानी से भरपूर करने का, मुझे बताया गया है कि जल जीवन मिशन इस दो अक्तूबर गाउंदी जन्ती से एक और अभ्यान शुरू करने जा रहा है। सौ दिन का एक विशेश अभ्यान जिसके तहट देश के हर स्कूल और हर अंगनवाडी में नल से जल को सुनिश्चित किया जाएगा। मैं इस अभ्यान की सबलता की शुब कामना देता हूं और मैं राज्य सरकारों से भी आगरह करता हूं। कि करने जैसा पवित्र काम है राज्य सरकारे भी पूरी तरह इस जिम्मेबारी को अपने कंदे पर उठाएं और इस काम को सौ दिन में हम पुरा करके दिखाएं। साथियों नमामी गंगे अभ्यान हो, जल जीवन मीशन हो, स्वच्छ भारत अभ्यान हो, ऐसे अनेक कारकम बीते छे सालों के बड़े रिफार्म का हिस्सा है, यह ऐसे रिफार्म है जो सामान्य जन के जीवन में, सामाजी की वबस्ता में हमेशा के लिए सार्थक बरलाव ल बीते एक डेड़ साल में तो इसमें और ज्यादा तेजी आई है, अभी जो संसत का सत्र खत्म हुआ है, इसमें देश की किसानों, स्रमीकों और देश के स्वास्त से जुड़े बहुत बड़े-बड़े सुधार किये गए हैं, इन सुधारों से देश का स्रमीक ससक्त होगा, देश का नवजवान ससक्त होगा, देश की महलाएं ससक्त होगी, देश का किसान ससक्त होगा, लेकिन आज देश देख रहा है कि कैसे कुछ लोग सिरफ विरोध के लिए विरोध कर रहे हैं, साथियों, अपसे कुछ दुन पुर्व, देश ने अपने किसानों को अनेक बंधनों से मुक्त किया है, अब देश का किसान कहीं पर भी किसी को भी अपनी उपज बेच सकता है, लेकिन आज जब केंदर सरकार किसानों को उनके अधिकार दे रही है, तो भी ये लोग विरोध पर उतर आए हैं, ये लोग चाहते हैं कि देश का किसान खुले बाजार में अपनी उपज नहीं बेच पाए, ये लोग चाहते हैं कि किसान की गाड़िया जब्त होती रहें, उनसे वसुली होती रहें, उनसे कम किमत पर अनाज खरीत कर बीचोलिय मुनाफ़ा कमाते रहें एक किसान की आजादी का विरोध कर रहे है जिन सामानों की उपकरोनों की किसान पूजा करता है उन्हें आग लगा कर ये लोग अब किसानों को अप मानित कर रहे हैं साथ क्यों बर्सों तक ये लोग कहते रहें MSP लागू करेंगे MSP लागू करेंगे लेकिन किया नहीं MSP लागू करने का काम स्वामिनासन कमिशन की इच्छा के नुसार हमारी ही सरकार ने किया आज ये लोग MSP पर ही किसानों में भ्रह्म फ़ला रहे हैं देश में MSP भी रहेगी और किसानों को कही पर भी अपनी उपज बेचने की आजादी भी रहेगी लेकिन आजादी कुछ लोग बरदास्ट नहीं कर पा रहे हैं इनकी काली कमाई का एक और जरिया समाप्त हो गया है इसलिए इने परेशानी है साथियों करोना के इस कालखण में देश ने देखा है कि कैसे डिजीटल भारत अभियान ने जनतन बैंक खातों ने रुपे काण ने लोगों की कितनी मदद की है लेकिन आपको याद होगा जब यही काम हमारी सरकार ने सुरू किये थे तो ये लोग इनका कितना विरोध कर रहे थे इनकी नजरों में देश का गरीब देश के गाउं के लोग अनपड थे अज्ञानी थे देश के गरीब का बैंक खाता खुल जाएं वो भी डिजिटल लेंदेन करें इसका इन लोगों ने हमेशा विरोध किया साथियों देश ने ये भी देखा है कि जब वन नेशन वन टैक्स की बात आई कि जीएश्ट्री की बात आई तो फिर ये लोग फिर विरोध करने लिए बैदान में आगे जीएश्ट्री की विजह से देश में घरेलू सामानों पर लगाने वाला टैक्स बहुत कम हो गया है जादा तर घरलू सामाने रसोई के लिए जरूरी चीजों पर टैक्स अब या तो नहीं है या फिर पांच प्रतिशत से भी कम है पहले इनी चीजों पर जादा टैक्स लगा करता था लोगों को अपनी जेप से जादा पैसे खर्च करने पड़ते थे लेकिन आप देखिए इन लोगों को जीएश्टी से भी परेशानी यह उसका मजाग उड़ाते हैं उसका विरोध करते हैं कि शादियों यह लोग नखिसान के साथ है ननव जवान के साथ और नहीं देश के वीड़ जवान के साथ है आपको याद होगा जब हमारी सरकार वन रेंग वन पेंशन लाई उत्तरा खंड के हजारों पुर्व सहिनिकों को भी उनका इधिकार दिया ते लोग इसका भी विरोध कर रहे थे वन रेंग वन पेंशन लागू करने के बाद सरकार वन पुर्व सहिनिकों को लगभग ग्यारा हजार करोड रुपिये एरियर के तो दे चुकी हैं यहां उत्तरा खंड में भी एक लाग से जादा पूर्व सहिनिकों को इसका लाब मिला है लेकिन इन लोगों को वन रेंग वन पेंशन लागू किये जाने से हमेशा दिक्कत रही है इन लोगों ने वन रेंग वन पेंशन का भी विरोध किया साथियों बर्सों तक इन लोगों ने देश की सेनाओं को देश की वायू सेना को ससक्त करने के लिए कुछ नहीं किया वायू सेना कहती रही कि हमें आधुनिक लड़ा को विमान चाहिए लेकिन ये लोग बायू सेना की बात कभी नहीं सुनी उसको नजर अंदाज करते रहे जब हमारी सरकार ने सीधे फ्रांस सरकार से रफाइल लड़ा को विमान का समझोता कर लिया तो इनको फिर दिक्कत होने लगी भारतिय बायू सेना के पास रफाइल विमान आए भारतिय बायू सेना की ताकत बड़े ये इसका भी विरोत करते रहे मुझे खुशी है याज रफाइल भारतिय बायू सेना की ताकत बड़ा रहा है अंबागलास से लेकर के लेह तक उसकी गर्जना भारतिय जांबाजों का हांसला बड़ा रही है साथियों, चार साल पहले का यही तो वो समय था जब देश के जाबाजों ने सर्जिकल स्ट्राइट करते हुए आतंग के अड़ों को तवा कर दिया था लेकिन यह लोग अपने जाबाजों के साहस की प्रसुशा कर रहें के बजाए उनसे ही सर्जिकल स्ट्राइक के सबूत मांग रहे थे सर्जिकल स्ट्राइक का भी विरोध करके यह लोग देश के सामने अपनी मन सब अपनी नियत साप कर चुके हैं देश के लिए हो, जो भी काम हो रहे हो, हर काम का विरोध करना, इन लोगों की आदत हो गई है, उनकी राजनीती का एक मात्र तरीका यही है, बस विरोध, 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 आप याद करिए, बारत की पहल पर जब पूरी दुनिया आंतर राज्य योग दिवस मना रही थी, पूरे विश्व में भारत गर्व कर सकता है, योग पहुंच चुका है, तो ये भारत में ही योग का विरोध कर रहे थे, जब देश की सेंकडों रियासतों को जोडने का काम, एक्तिहासिक काम करने वाले, भारत की एक्ता को मजबूत करने का काम करने वाले, सर्दार वल्लब भाई प्रटेल की दुनिया की सबसे उची प्रतिमा का नावरण हो रहा था तब भी ये लोग इसका विरोध कर रहे थे आज तक इनका कोई बड़ा नेता स्टेजी अभी निटी के दर्शन करने नहीं गया है क्यों? क्योंकि उन्हें विरोध करना है 24 नवेंबर को सम्विधान दिवस मनाने की बात आई तब भी ये इसका विरोध कर रहे थे डॉक्टर बाबा साब अमेड करका विरोध कर रहे थे साथ यों पिछले महने ही आयोध्या में भव्य राम मंदिर के निर्मान के लिए भूमी पुजन किया गया है ये लोग पहले सुप्रिम कोट में राम मंदिर का विरोध कर रहे थे फिर भूमी पुजन का विरोध करने लग गए हर बदलती हुई तारिक के साथ विरोध के लिए विरोध करने वाले ये लोग देश के लिए समाज के लिए और प्रसांगिक होते जा रहे हैं इसकी चट-पटा आच है, बेचे नी है, हताशा है, नराशा है, एक ऐसा दल जिसके एक परिवार की चार-चार पीडिया, जिसने देश पर राज किया, वो आच दूसरों के कंदों पर सवार होकर, देश हिस से जुड़े हर काम का विरोध करवाकर, अपने स्वार्त को अने को ऐसे छोटे-छोटे दल है, जिने कभी सत्ता में आने का मोका नहीं मिला, अपनी स्थापना के लेकर अब तक उन्होंने जानदातर अपना समय विपक्षमें ही बिताया है, इतने वर्सों तक विपक्षमें बैटने के बावजूद, उन्होंने कभी देश का विरोध नहीं किया, देश के खिलब काम नहीं किया, लेकिन कुछ लोगों को विपक्षमें बैटे कुछ वर्सी हुए हैं, उनका तौर तरीका क्या है, उनका रवया क्या है, वो आज देश भली भाती समझ रहा है, देश उसको बहुत बारीकी से देख रहा है, इनकी स्वार्थनीत के बीच को आतमनिर भर भारत के लिए बड़े रिफॉर्म का यह सिलसिला देश के संसाधनों को बहतर बनाने का यह सिल्सिला देश हित्में हैं देश की गरीबी से मुक्ति के अभियान के लिए हैं देश को ताकतवर बनाने के लिए हैं और ये निरंतर जारी रहेगा एक बार फिर आप सभी को विकास के सभी प्रोजेक्ट के लिए मेरी तरब से बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूं और फिर से मैं यही आगरह करूंगा आप अपना ध्यान रखिये स्वस्त रहिए सुरक्षित रहिए बाबा के दार की कृपा हम सभी पर बनी रहें इसी कामना के साथ बहुत-बहुत धन्यवार जय गंगे